हेलो फॉरेंट्स एपिसोड 11 की शुरुआत में हमें लाइट को दिखाया जाता है जो कि अपनी विंडो के पास खड़ा कुछ सोच रहा था दूसरी तरफ हमें टास्क फोर्स की मिटिंग का सीन दिखाया जाता है वे लोग डिसकस कर रहे थे कि नाओमी मिसोरा के मर्डर के ब मिलाया तभी वातरी रूम में एंटर करता है वो एल को बताता है कि साकुरे चैनल पर एक इंपॉर्टेंट न्यूस दिखाई जारी है टीवी होन करने पर वे लोग देखते हैं कि न्यूस रीडर्स बता रहे थे कि की रा ने हमें बंदी बना लिया है और हमें उसके ओर्ड टीवी चैनल की टी आरपी 60 से 70 परसेंट तक बढ़ेगी यह पक्की बात है अब बात करें पहले टेप की तो उसमें दो क्रिमनल्स के बारे में बताया गया था जिनकी मौत कल हो गई थी जैसे कि कीरा ने का था वो दोनों क्रिमनल्स कीरा के बताय हूँव टाइम पर ही हार् और उसने लेटर में यह भी लिखा है कि इस टेप में दुनिया के लिए एक मैसेज है तीवी स्क्रीन पर टेप स्टार्ट कर दी जाती है जिसमें कीरा का नाम दिखाया जाता है कीरा की आवा सुनाई देती है कि आपको मैंने यह टेप 18 अपरल को 559 पेम पर टीवी पर शो क करता है कीरा बोल रहा था कि यह निए उस एंकर हमेशे कीरा को बुला कहता रहता है और इसलिए मैंने से मार दिया अब बारी यह दूसरे विक्टिम की मेरा अगला तारगेट ए नहीं टीवी का कॉमेंटर मिस्टर सीजी कुमाइजुमी जिसने पब्लिक लिए हमेशे कीरा क पर समय लोग मुझे पकड़ने की कोशिश नहीं करोगे तो मासुम लोग नहीं मारे जाएंगे, यहाँ पर उकीता साकुरा टीवी स्टेशन पर पहुँच चुका था, उदर कीरा टीवी पर बोलता है, कि अगर पुलिस मेरा साथ नहीं देती है, तो कोई बात नहीं, मगर टीवी पर कीरा को बुरा बताना बंद करो, तो किसी की भी जान खतरे म नहीं होगी, बाकी पबलिक के लिए मेरा यही मेसेज है कि शान्ती से यह सब देखते रहो, कि कैसे मैं आपके लिए सेफ दुनिया बनाने जा रहा हूँ, उदर चीफ यागमे भी या ब्रोडकास देख रहा था, उसके पास बेटी साची को टीवी आफ कर देती है, चीफ य अब उकीता अपनी गन निकालकर लॉक को टार्गेट करता है, लेकिन उसी पल उकीता को हार्ट अटेक आने लगता है, और बहुत दुख की बात है कि उकीता वहीं पर मर जाता है, उदर टास्क पोर्स में दो टीवी सेट और आउन किये जा चुके थे, और वे लोग उकीता आईजवा केता है कि तुमने तो कहाता है कि कीरा बिना नाम के नहीं मार सकता है, फिर यह कैसे हो गया, तब माचसुरा एल से केता है कि इस हिसाब से तो हमारी असली नाम पहले से ही, अगर ऐसा होता तो हमें काफी पहले मार चुका होता है, मुझे लगता है कि कीरा को नाम face की ज्रूरत है किसी को मारने के लिए मगर हमने अभी जो देखा है उस हिसाफ से कीरा सिरre face देखकर ही सब को मार रहा है मतलब कि कीरा sakura tv station के अंदर ही है या फिर उसके आसपस की किसी building में हो सकता है और वो tv station के बाहर भी नज़र लखे हुए तब आईजवा कहता है कि तब तो हमें वहाँ जरूर जाना चाहिए ना उसे पकड़ने के लिए एल कहता है कि ऐसा भी हो सकता है कि उसने वहाँ सिर्विलेंस केमरा लगा रखे हो और वह काफी दूर कहीं बेठा हो ऐसे में वहाँ जाना बेवकुफी होगी अब आईजवा को और भी ज़्यादा गुस्ता आता है और वह एल से कहता है कि तुमने तो कहा था कि कीरा को पकड़ने के लिए तुम अपनी जान भी खतरे में डाल सकते हो तब एल कहता है कि अपनी जान खतरे में डालना अलग बात है और वहाँ मुझे पता है कि मैं मरूंगा ही, वहाँ खत्रा उठाना सही नहीं है, वो किता कि मुद के वाद तुम्हें खत्रे में नहीं डाल सकते हैं, उधर टीवी पर कीरा की आवर सुनाई देती है, वह कहता है कि मैं यह जानना चाता हूँ, कि पुलिस फोर्स मेरी मदद कर मेरा साथ देगी है, नहीं नहीं दुनिया बनाने में, और यह बात आप मुझे चार दिन बात 6 पीम वाली न्यूज में एनाउंसमेंट करके बता सकते हैं, मैंने दोनों ही एंसल के लिए वीडियो टेप्स बहजी है, उधर साची को जब रूम में पहुंचती है, तो देख उधे चीफ यागमी, टामी कमा यानि टीवी चैनल के डारेक्टर से कहता है, कि अभी के अभी ये ब्राडकास्ट बन करो, और मुझे सारी टेप्स दो, मैं पुलिस चीफ हूँ, तब टामी कमा कहता है, कि सर हम मजबूर है, अगर ये ब्राडकास्ट रोग दी गई तो कीरा हमें मार देगा, तब चीफ केता है, मुझे टेप्स अभी नहीं मिली, तो मैं यहीं पर तुमें मार दूगा, डामी कमा डर जाता है, और टेप्स चीफ यागमी को दे देता है, तीवी स्टेशन के बाहर कुछ पुलिस ओफिसर्स पहुच गए थे, जो टीवी स्टेशन में एंटर करते हैं, एल यह देकर कहता है कि यह काफी बहादूरी का खाम है, मगर इन ही होगा जाने से रोकना होगा, तब एल डिप्यूटी डिरेक्टर कीता मरा को कॉन्टेक्ट करता है, और कहता है कि पुलिस ओफिसर्स को वहाँ से जाने का ओडर दे दीजिए, वरना सब मा जाएंगे, तो यहाँ पर डिप्यूटी डिरेक्टर टीवी ब्राडकास्ट में देखता है कि कुछ ओफिसर्स हार्ट एटेक से मर रहा है, यानि कि कीरा ने उन्हें मार दिया, तो चीफ यागमी बातारी को अपनी बेल्ट में लगी डिवाई से कॉन्टेक्ट करता है, वा अगे वाले डॉर्से में नहीं बाहर जा साथ, तब एल की तामुरा के साथ मिलकर कुछ प्रेपरेशन करता है, ताकि चीफ यागमी को बाहर लाया जासे के ल, चीफ यागमी को कॉल करता है, और कहता है कि आप पांच मिनिट के बाद फ्रंट इंटरेंस से ही भार आना, समझ चुके थे कि कीरा आर टीवी स्टेशन के अंदर नहीं है, इसलिए सारी प्रोटेक्शन बाहर की ही होती है, चीफ यहाँ पर देखता है कि उसे लेने के लिए वही ऑफिसर आया था, जो कीरा के स्टार्टिंग में ही छोड़कर चला गया था, चीफ यागमी उसे देख करने के कोशिश करें, गुधर चीफ यागमी टास्क फोर्स के अंदर आ जाता है, और एल से केता है कि रियुजा के मुझे माफ करना मैंने जल्द वाजी में ये सब कुश किया, अब उसारी टैप्स और लेटर युजा की को दे देता है, रियुजा की मतलब एल सुचता है क मिस्टर यागमी आपने जो खतरा उठाया वो जाया नहीं जाएगा, उस लेटर पर उसाका का पोस्ट मार्क था, मगर एल सुचता है कि कीरा उसाका में ही हो, ये तो जरूरी नहीं, क्योंकि वा किसी विक्टिम से भी लेटर पोस्ट करवा सकता है, अब एल उस टेप्स की क पी अपने पास रखता है, और ओरिजिनल टेप्स को क्राइम लेब में बेच देता है, टेप्स को देखने के बाद एल सुचता है कि ये भी कमाल की थेओरी है, अगर पुलिस कीरा का साथ देना चाहती है, तो टेप 3 चला ही जानी है, और अगर नहीं देती है, तो टेप 4 ब कि कीरा तो बस यही चाहता है कि टीवी पर वो सभी NPA मेंबर्स और मुझे देखे और जरा भी शक होने पर हमें मार सके, तब चीप पुछता है कि यदि हम साथ ना देतो, तब एल कैता है कि तब भी कीरा हमें मौका मिलते ही माने की सोचे, इसलिए हमारा आंसर नो ही है, टी अब आगे के चार दिनों में आप खुदी डिसाइट करो कि इतने किस की जान लो, इस दुनिया को बहतर बनाने के लिए, अब हमें लाइट का सिंदिका जाता है, जो कि टीवी देखते हुए हस रहा था, और कहता है कि गौड आफ डेथ मेरी मदद कर रहा है, लगता है कि को अगले चार दिनों में एल भी मारा जाएगा, लेकिन इस कीरा को माफ नहीं किया जा सकता है, इसने असली कीरा की इमेज को खराब किया है, और अगर यह पकड़ा जाता है, तो पुलिस के हाट डेथ नोप लग जाएगी, इसलिए एसे ही इसे छोड़ नहीं सकते है, मुझे टास्क फोर्स जाना चाहिए, ताकि मैं एल और उस नकली कीरा की एक्टिविटी का पता लगा सको, अब हमें पुलिस टास्क फोर्स कर रूम दिखाया जाता है, चीफ यागमी कहता है कि अलग-अलग कांट्रीस के चीफ ने बात कर लिए, उन्होंने का है कि एल को टीवी प इसके बात के चांसें काफे जाता है, या फिर हम इसे सेकंड कीरा बला सकते है, तब मैच्टुरा केता है कि तुम्हें इसा क्यों लगता है, तब अल केता है कि पहली बात हुआ है कि उसने अभी तक जितनी भी लोगों को मारा है, उन्हें पहले सही शेडूल कर रखा था, और ये सब उसने सिर्फ ये बताने के लिए कि आए कि वो असली कीरा है, जिन क्रिमिनल्स को इसने मारा था, उनके नाम केवल मैगजिन्स, निउस्पेपर या फिर डे टाइम टाक शोउस में दिखाये गए थे, असली कीरा को ऐसे लोगों को मानने की कोई ज़रूत नहीं, चीफ यागा में पोचता है कि रियुजा की ये एक सेकंड कीरा है, इस बात के कितने चांसे हैं, एल कैता है कि काफी हाई चांसे हैं, मेरे ख्याल से 70 से 75 परसें, मुझे इसा लग रहा है कि ये कीरा नहीं है, क्योंकि अपना डर बनाने के लिए किसी मासुम को नहीं मारे का लेकिन हाँ, अगर हमें एक कीरा मिल जाता है, तो दूसरे को आरेस्ट करना मुश्किल नहीं होगा, इसके बाद एल कहता है कि मैं ये चाहता हूँ कि आप अपने बेटे को भी इन्वस्टिकेशन में सामिल करें, चीफ यागा में कहता है कि क्या अब तुम उस पर शक नहीं अपने लिए ही यूज करी हूँ कि मैं कीरा के काम को पसंद करती हूँ, मैं कीरा से मिलना चाहती हूँ और देखना चाहती हूँ कि आखिर वह कैसा इन्सान है, तो मैंने वह टैप्स टीवी स्टेशन बेजी थी, इस तरीके से कीरा मुझे नोटीस करेगा ही, और मुझे शिरिगामी आईस है, तो फ्रेंड्स यह एपिसोड यहीं पर कत्म होता है, अब नेक्स्ट वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब जिलू कर लीजिए और वीडियो फसंद आने पर लाइक और शेयर कीजिए, इंक्स पॉचिंग